मैंने ब्रमास के निव प्रोमो को 0.25x की स्पीड से देखा और यकीन मानो जो मैंने hidden detail find की है उसको सुनने और देखने एक बात आप शौक दो जाओगे और एक ऐसी possibility के बारे में बताऊँगा जो आपने कभी नहीं सोची होगी तो let's begin जुरून के पास जो लॉकेट्स है जब आप उसको गौर से देखोगे तो वो छोटे-छोटे पत्थर के तुकडे हैं जो कि इस वाले statue के हैं वो सकता इनमें कोई प्रकार की energy है जुरून अपनी आर्मी को दे रही है ताकि वो इसका use कर पाए परना उसके आर्मियों के तो ल ब्रमास के दो तुकडे मिल चुके हैं और उसने इसको जोड भी लिया है तो यह और कोई नहीं बलकि जुरून है क्योंकि इसने जो ब्रैसलेट पैना हुआ है यह सेम ब्रैसलेट हमने जुरून के आद में देखा है तो हाँ यहाँ पर यह बात कंफर्म है यह जुरून ही ह नमार 4 अब आता है यहाँ पर गुरूजी वाला सी यहाँ पर गुरूजी बता रहे है कि ब्रमास के अगर तीनों तुकडे आपसे मिल गए तो तबाही आ जाएगी तो वहीं पर आगर आप नीचे देखोगे तो यहाँ पर कुछ रेड रेड टाइप आपको कुछ नमार 5 जब जरून की आदमी लोगों को ट्रेनिंग दे रही होती है यहाँ पर शिवा, गुरूजी, पावनास्तर यूज़ करने वाला एक बंदा और नाक दरूस्तर यूज़ करने वाला एक बंदा दिखता है जो कि यहाँ कुछ ना कुछ तो करने आई है लेकिन एक लोगों को पावर मिलती है तो इस वाली सीन में यह लोग गन का यूज़ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इनकी कोई इंटरनली पावर नहीं है इनको जब लोकेट दिये जाएंगे तभी इनके पास पावर आएगी तो हाँ यह भी आपने आखा के लिए लड़ रहे हैं ताकि अब यह भी समाज में कोई इज्जत मिले नमर शिक्स आपने भी यह वाली बात नोटिस की होगी जिस किसी के पास भी कोई इस पेसल अस्तर होता है तो वो इस भ्रमास्तर के तो चुटा है तो यह थोड़ा गलो करने लगता है यह वाली चीज हमने तब भी देखी थी जब चारुखान इस साइंटिस इसको एनलाइज कर रहे होते हैं तो हाँ यह अस्तर गलो करेगा जब भी इसको कोई स्पेसल परसंच छोएगा नमर सेविन अब यह पता नहीं यह चीज मैनन नोटिस की है यह आप भी वही चीज नोटिस कर रहे हो इसा ना पने राइट हैंड मे कोई स्पेसल टाइप का कड़ा पहना हुआ है अब ऐसा मोस्ट प्रोबैबली हो सकता है आलिया को इस मूवी में कोई लव इस्टोर की एंगल से नहीं डाला गया है हो सकता है इसका भी कोई इंपोर्टेंट रोल हो यह चीज मैं इसलिए कह रहा हूँ जब मैंने जलास्त्र प्रफिर रखी हुई है और उन पर हार भी चड़े हुए हैं अब ब्रमास्त पार्ट बन में दो लोग तो श्योर मारे जाने वाले हैं क्योंकि फैन थेओरीस की मुताविक होने वाले हैं शारुख चान जो बानर अस्तर का यूज कर रहे हैं इसी बानर अस्तर को हम लोग कि करते हैं, जिसका औरा रेड होचहा है और दूसरा चारख्तर है नागा अर्जन का यह लोग इतनी जल्दी नहीं मारेंगे क्योंकि इनका रोल बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है इस मुवी की सबसे ज्यादा हाइप सी वजए से है और मज़े कमेंट करके बताओ कि यह लोग मारे जाएंगे या फिर पार्ट टू में भी दिखेंगे अब देखो यह तो थे मुवी की डीब डिटिल के बारे में तो आप एई वीडियो कंट्यूनिय कर सकते हैं और अगर आपको नहीं जाना है तो यहीं पर छोड़ सकते हो तो स्पोईलर बार्णिक देता हुए लेट्स बिगे प्रोमो के स्टार्टिंग में हमें रेड कलर का एक स्टैचू दिखाय हुआ है और अगर इन दोनंग ही स्टैच्यू को बरावर करके देखें तो इस दोनों ही स्टैच्यू दोनों ही करेक्टर अलग है डिफरेंट है èke negative एक a positive यानि एक है अच्छाही के तो मेरा नाम मी आर्यान नहीं और सीरिसली गाइज यही देखना चाहता हूँ मैं तो हाँ हमें मूवी में सारुक खान एर रणवीड सिंग का नेक्स्ट लेवल का परफॉर्मेंस दिखने बाला है तो मझे कमेंट करके बताओ आपको क्या लगता है इसमें रणवीड सिंग मैं विलन है या फिर सारुक खान और हाँ आपने ब्रमास्तर मूवी की टिकेट बुक की है या फिर नहीं बैसे मैंन तो कर ली ऐसे ही मूवीड की मिस्टेक्स एंड डिटेल्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक शेर कर देना मिलते हैं किसी नेक्ट वीडियो में